Baby, I need to know. You're exciting, boy, come find me. Your eyes hold me, girl, come ride me. Fuck that shit.
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं Natasha waqas. आपको आइडिया तो हो ही गया होगा, आज की वीडियो है tiktok viral eyeliner trend के ऊपर। यहाँ पे मैंने मिस्ट अपने फेस पे स्प्रे किया है, ठीक है। उसके बाद मैं 24 कैरेट सीरम लगा रही हूँ। नोज़ पे मैंने नहीं लगाया क्योंकि नोज़ पे वैसे बहुत ऑयल आता है अल्लाह के फजलो करम से <laughs> इसलिए मैंने जो एरिया ड्राई है सिर्फ वहाँ लगाया है, ठीक है। उसके बाद मैं प्राइमर लगा रही हूँ। प्राइमर को मैंने फिंगर पे लिया, उसको दूसरी फिंगर के साथ मिक्स किया, बिल्कुल थोड़ा सा प्राइमर लिया है और जहाँ जहाँ पे ज़रूरत है सिर्फ वहाँ वहाँ पे मैंने प्राइमर को अप्लाई कर लिया है। नेक पे भी प्राइमर अप्लाई किया करें जब आप किसी इवेंट वगैरह में जाने के लिए तैयार हो रहे हो, जैसे शादी है या कुछ भी, ठीक है, तो नेक पे भी प्राइमर लगाया करें। अब यहाँ पे मैं अपने ब्रोज़ को फिल कर रही हूँ, ठीक है। आपको पता है हमेशा ब्रोज़ को कैसे फिल करते हैं, बस जहाँ पे फिलिंग की ज़रूरत होती है वहाँ पे फिल करते हैं, क्योंकि मेरी आईब्रोज़ को तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है फिलिंग की, क्योंकि बहुत गैप है। इस पुली से कॉम कर लिया था। अब यहाँ पे ब्यूटीफाई बाय आमना के न्यू फाउंडेशन आए हैं, तो मैंने उनमें से 5 और 6 को मिक्स करके अपना बेस कलर बनाया है और पेल में थे और बहुत ही अच्छा फाउंडेशन था। अभी आप देखना जब मैं इसको मिक्स करूँगी, मैंने इसको ना छोटा जो स्टिपलिंग ब्रश होता है ना उसकी मदद से मिक्स किया है। इतना वेलवेटी टच फाउंडेशन है, खाने लगी थी मैं यहाँ पे इसको। अब आप देखें इतना लाइट वेट है और इतने मज़े से ब्लेंड होता है, आपको इसके एप्लीकेशन से नज़र आ रहा होगा काफ़ी थिन कंसिस्टेंसी में है, बहुत ही वेलवेटी टच है इस फाउंडेशन का, बहुत ही ईजिली ब्लेंड हो जाता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि वाटर प्रूफ है, लॉन्ग लास्टिंग है। जब तक आप इसको ऑयल बेस्ड क्लींजर से क्लींजिंग करके रिमूव नहीं करोगे ये रिमूव नहीं होता साबुन से धोने से भी। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे जो है ये पाउडर है ब्यूटीफाई बाय आमना का और ये उनका ट्रांसल्यूसेंट पाउडर है, वो मैं अप्लाई कर रही हूँ वाइट कलर का। बिल्कुल थोड़ा सा लेके इसको मैं बेस के ऊपर लगा लूँगी। उससे क्या होता है, हमारी बेस जो है ना वो जो ट्रांसफ़र होती है ना, मोबाइल टच करो तो मोबाइल पे लग जाती है, हाथ रखो तो हाथ पे छप जाती है। तो जब आप कोई भी ट्रांसल्यूसेंट पाउडर लगा लेते हो ऊपर या लूज़ फेस पाउडर तो बेस ट्रांसफ़र नहीं होती। अब यहाँ पे जी मैं कंटूरिंग कर रही हूँ। एक मैंने डार्क ब्राउन सा शेड लिया है, उससे मैं अपनी जॉ लाइन को, चिन को सिर्फ मैं सिर्फ दरमियान से कंट्रोल करती हूँ, क्योंकि आपके सामने मेरा फेस ओवल है, अगर मैं पूरे को कंट्रोल करूँगी तो फेस लंबा लगेगा ज़्यादा। तो मैं सिर्फ फॉरहेड को कंट्रोल करती हूँ और चिन को कंट्रोल करती हूँ। फिर मैंने नोज़ को कंट्रोल किया है, जॉ लाइन को, आई वगैरह को कंट्रोल करने के बाद अच्छे से ब्लेंड कर लिया। उसके बाद यहाँ पे मैं ब्लश लगा रही हूँ और ये इतना पिगमेंटेड था, आप देखिए बस मैंने टच ही करा है उसको और मेरे चीक्स के हालात चेक करें। <laughs> उसके बाद मैंने इसको पाउडर लगा के सेट किया है, ठीक है। अगेन ट्रांसल्यूसेंट पाउडर लिया है मैंने स्पंज के अंदर, जो ट्रांसल्यूसेंट पाउडर का अपना स्पंज है ये, और मैंने ज़्यादा ज़्यादा लगा लिया। ज़्यादा ज़्यादा इसलिए लगाया है कि एक तो आई मेकअप करना है, दूसरी चीज़ ये है कि वो जो टेप लगानी है ना <laughs> उसमें मुझे ये भी टेंशन है कि बेस ना उतर जाए, क्योंकि सब ने वो जो टेप वाला जो सिस्टम है ना वो मेकअप से पहले किया और बाद में मेकअप करा है, और मैंने तो लेशेज़ भी लगा ली, लेंस भी पहन लिए, सब कुछ करके फिर मैंने वो टेप लगाई है। पता नहीं क्या हो गया था मुझे। ट्रांसल्यूसेंट पाउडर जो है ना वो आपकी बेस का जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है ना उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और उसके अलावा बेस को लॉन्ग लास्टिंग और वाटर प्रूफ बना देता है। अब मैंने एक डार्क ब्राउन शेड लिया है, ठीक है, उसको इनर कॉर्नर, आउटर कॉर्नर और सॉकेट की बॉर्डर पर ट्रांसफ़र कर दिया है। उसके बाद वही सेम शेड मैंने आंखों के नीचे लगा लिया है।
उसके बाद मैंने एक ही बहुत ही प्यारा सा कलर था ब्यूटीफाई आमना के पैलेट के अंदर, वो मैंने फिंगर से लिया और उसको दरमियान में लगा दिया। बस ये इतना सिंपल सा आई मेकअप है और ये इतना क्लासी लगेगा ना, आप देखना इसको एंड में। और यही सेम जो शेड है ना उसको मैंने लगाया है ब्रो बोन पे, किसी भी बारीक या पतले से फ्लैट ब्रश की मदद से आप लगा सकते हैं। और इसी सेम शेड को मैंने इनर कॉर्नर पे लगा दिया। अभी आप देखें मेरी आइज़ इतनी बड़ी बड़ी नहीं है, लेकिन मेकअप की थोड़ी सी ट्रिक्स होती हैं जिससे आप अपनी आइज़ को बड़ा दिखा सकते हो। अब मैंने रेड शेड को ब्राउन शेड में मिक्स करा है और उसको मैंने अपनी लोअर लेश लाइन के एंड पर लगाया। और अब आप देखें लगाते साथ ही आइज़ में कैसे डिफरेंस नज़र आ रहा होगा आपको। उसके बाद यहाँ पे मैं लिपस्टिक लगा रही हूँ, वही सेम शेड है रेड वाला, जीरो सिक्स नंबर है इसका, क्योंकि ब्लैक के साथ रेड बहुत उठता है, इस वजह से मैंने रेड लगाया है। जो मेरे पास इस टाइम इस किट के साथ जो आया था कलर वो पर्पल सा था, तो मैंने वो नहीं लगाया, मैंने रेड लगाया, ठीक है। इससे पहले मैं लिप लाइन बनाती हूँ हमेशा, और जब वो ड्राई हो जाती है ना उसके बाद मैं दरमियान वाले लिप्स फिल करती हूँ। उससे क्या होता है, जो लिप लाइन आपने बनाई होती है ना वो थोड़ा सा डार्क कलर आता है और दरमियान वाला थोड़ा सा लाइट आता है और काफ़ी अच्छा लुक आता है। लेशेज़ मैंने यूज़ की हैं वर्ल्ड टूर एडिशन से और नंबर I think six था, आपको नज़र आ रहा होगा कौन सा नंबर है। लेश गम भी ब्यूटीफाई आमना का यूज़ किया और बहुत अच्छा लेश गम है। फिर जो नीचे से लेशेज़ नज़र आ रही थी उसको मैंने ना लेश लाइनर से कल बैलेंस किया है, मैंने मस्कारा नहीं लगाया। अब बारी आती है जी टेप लगाने की, तो टेप मैंने वकास को मैसेज किया था कि प्लीज़ आते हुए टेप ले आना। पहले तो मुझे उसका सिरा ही नहीं मिल रहा था, फिर मैंने वकास को बोला इसका सिरा किधर है, फिर वहाँ पर मुझे एक ना लाइन नज़र आ गई थी, तो मैंने कहा नहीं नहीं खुल गया है। तो <laughs> उसके बाद खैर मैंने टेप को खोला और उसके बाद वकास वहीं खड़े होकर देखने लग गए थे कि कर कर क्या रही है, और मुझे हंसी बहुत आ रही थी कि वकास खड़े हैं, उन्होंने बहुत फ़न बनाना है मेरा। अब उसके बाद अपनी नाक को उठाने की कोशिश कर रही हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि सब ने ऐसे ही लगाई हुई थी, आपने देखी भी होगी वीडियो पर, लेकिन मुझे इतना समझ में आ रहा था कि डायरेक्ट नहीं लगाना, क्योंकि टेप जो था वो बहुत स्टिकी था और डायरेक्ट मैंने लगाया ना तो सारा बेस वगैरह सब उतर जाएगा, क्या पता <laughs> थोड़े बहुत बाल भी उतर जाएँ और स्किन भी। खैर मैंने हाथों पे उसको लगा के टेप की स्टिकीनेस को कम किया, उसके बाद मैंने इसको यहाँ पे लगाया, बिल्कुल लाइनर के साथ साथ लगाना है, जो हमारी आउटर लाइन है उसके साथ साथ। उसके बाद जो एक्स्ट्रा बचा हुआ था ना, मैंने वकास को बोला ये मुझे कट कर दो, फिर जो कट करके दिया उन्होंने तो मैंने उसको इस तरीके से यहाँ पर लगा लिया। अब मैंने क्योंकि लेशेज़ भी लगाई हुई थी और लेशेज़ भी अच्छी खासी हैवी थी, जब वो टेप लगाया तो लेशेज़ सारी नीचे की तरफ झुक गई, आंखों में लेंस भी लगे हुए थे तो वो लेंस भी यहाँ वहाँ हो गए सारे <laughs> और मुझे नज़र ही नहीं आ रहा। मैंने पहले सोचा कि क्या करूँ, अब वीडियो तो मैंने सारी शूट कर ली है, क्या करती हूँ यहाँ पे ख़त्म कर देती हूँ। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, जितना नज़र आ रहा है कर लेते हैं उस तरीके से। फिर मैंने ना बड़ी मुश्किल से आंखें चुन्नी चुन्नी सी खोल खोल के एक डार्क ब्राउन सा शेड लिया और उसको मैंने यहाँ पे फिल करना शुरू किया। तो जब आप लोग ये करोगे ना टेक्निक घर में यूज़, तो आप लोग लेशेज़ वगैरह बाद में लगाना, ठीक है। पहले आप लाइनर लगा लेना और बाद में पूरा मेकअप कर लेना, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने फिल कर लिया इसको। अब आप देखें दोनों तरफ से बड़ी मुश्किलों से फिल किया है मैंने, और जो शेड मैंने यूज़ किया था वही जिससे मैंने ब्रोज़ को फिल किया है ना, वही वाला शेड मैंने यूज़ किया, डायरेक्ट डार्क शेड पे मैं नहीं गई। फिर यहाँ पे मैंने अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह प्लीज़ मेरी लाज रख लेना <laughs> और लाइनर अच्छा सा लग जाए, क्योंकि मुझे था मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा, पता नहीं क्या लगा, और टेप सही स्टिकी थी, बहुत खींच रही थी। मैंने कहा लो भाई सारा मेकअप उतर गया और लेशेज़ भी उतर जाएंगी साथ ही। चलें जी यहाँ से टेप उतर गई। अब ये जो दरमियान वाली टेप थी ना, इसको मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं इसको कैसे उतारूँ। फिर मैंने सोचा कि फट भी नहीं रही थी ये दरमियान से, मैंने फिर कैंची ली और उससे फिर मैंने इसको कट करा और मेरी नाक में चुभा कोना ज़ोर से यहाँ से। खैर फिर ये कट हो ही गया। उसके बाद मैंने इसको यहाँ से उतारा ऐसे और लाइनर देखें आप, आह क्या लाइनर लगा है, सही केट लाइनर लगा है। और क्योंकि लेशेज़ जो थी वो मैंने आउटर कॉर्नर से उठा के लगाई हुई हैं, आप लोगों को समझ इसलिए नहीं आएगा कि मैंने नीचे से लाइनर से फिल किया हुआ है गैप को, तो वाइट वाइट झांक भी नहीं रहा, लेकिन मैं करीब से आपको दिखा रही हूँ कि किस तरीके का लाइनर लगा है। जो शेड नीचे गिर गए हैं थोड़े से लगाते हुए, उसको मैंने ना कॉटन बन के अंदर लिया है मिसलर वाटर को, और उससे जो है मैंने उसको साफ़ कर लिया, क्योंकि नीचे पाउडर लगा हुआ था ढेर सारा, तो उससे जो है वो हमारी बेस नहीं उतरी। और बेस जो थी ना वो वैसे भी वाटर प्रूफ थी, वो उतरनी भी नहीं थी। लेकिन खैर अब आप लाइनर देखें, मैंने लाइनर जो है वो फिल कर लिया है अब सारा। और आप देखें लाइनर कितना क्लासी लग रहा है। आप लेश को भी देखें गौर से कि मैंने कैसे लगाया हुआ है। लेश को मैंने आउटर कॉर्नर से उठा के लगाया हुआ है, ठीक है। और जो नीचे जो गैप होता है ना ओरिजिनल लेश में और फेस लेक में, उसको मैंने लाइनर से मिक्स किया हुआ है। फिर मैंने ये हेयर स्टाइल बनाया था, साइड मांग निकाली है, पीछे से बन बना लिया, और मेरे पास एक अददी पिन थी जिससे मैंने झूमर उसके अंदर अटका लिया था। तो मेरी तरफ से तो ये ट्रेंड हिट है भाई, जो जिसको लाइनर लगाना नहीं आता ना उसके लिए परफेक्ट है। तो जो जो टेक्निक बताई है बस आप वो यूज़ करें और उस तरीके से लाइनर लगाएं, आपकी भी आंखें जो है वो इतनी क्लासी लगेंगी। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको मेकअप लुक भी मज़े का लगा होगा। आप
आप सब लोग भी ये लुक जो है वो ट्राई करना और मुझे इंस्टाग्राम पे टैग ज़रूर करना, मैं देखूंगी कि आपकी आई पे ये वाला लाइनर किस तरीके का लग रहा है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे ना मैंने हाइलाइटर नहीं लगाया था, हाइलाइटर जो है फिर मैंने बाद में लगाया था। हाइलाइटर के बगैर भी आप देखें बेस कितनी अच्छी लग रही है। खैर ये मेरी आज की वीडियो थी, I hope कि आपको अच्छी लगी होगी। ऐसा है तो लाइक शेयर ज़रूर किया करें, वीडियो को कॉमेंट करके भी ज़रूर बताया करें कि वीडियो आपको कैसी लगी। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।